हेलो नमस्ते, वेलकम और welcome back to the educational channel of botany Adda में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, आज हम देखेंगे कीटों को नियंत्रण करने की विधियाँ, यानी कीट पीड़कों का जैविक नियंत्रण, बायोलॉजिकल कंट्रोल ऑफ इंसेक्ट। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, हज़ारों की संख्या में जो है वो कीट मौजूद होते हैं और सभी को आसानी से नियंत्रित नहीं किया जा सकता। अतः इनके नियंत्रण के लिए कई प्रकार की विधियां अपनाई गई हैं, जो कि इस प्रकार हैं। बहुत सारे जो कीट हैं मौजूद हैं प्रकृति में, हज़ारों की संख्या में, सभी को नियंत्रित करना बहुत ही मुश्किल होता है। सो इसलिए इनको नियंत्रित करने के लिए काफ़ी सारी विधियां जो हैं अपनाई गई हैं। एक एक करके मैं आपको समझाऊंगी। इंपॉर्टेंट टॉपिक है गाइज, अधिकतर एग्जाम में पूछा जाता है। सो ध्यान से सुनिएगा और नोट्स ज़रूर प्रिपेयर कीजिएगा, ठीक है। सबसे पहली है प्राकृतिक कीट नियंत्रण यानी नेचुरल Insect Control और दूसरी है कृत्रिम कीट नियंत्रण यानी आर्टिफिशियल Insect Control. तो देखिए, प्राकृतिक कीट नियंत्रण, हानिकारक कीटों की संख्या, हार्मफुल इंसेक्ट की संख्या यदि कीटों की जनन क्षमता के अनुसार बढ़े तो ये कुछ ही वर्षों में मानव जाति का विनाश कर सकते हैं। लेकिन कीटभक्षी जंतु जैसे विषाणु, जीवाणु, फफूंदी इत्यादि के कारण कीटों की बहुत बड़ी संख्या का तो स्वतः ही विनाश हो जाता है, यानी स्वतः ही विनाश होता रहता है और प्रकृति में इनकी संख्या एक सीमा में नियंत्रित रहती है। इसे और इस टाइप की विधि को प्राकृतिक कीट नियंत्रण या नेचुरल Insect Control कहते हैं। सो देखिए क्या है प्राकृतिक कीट नियंत्रण। हार्मफुल जितने भी कीट हैं, यदि उनकी जनन क्षमता के अनुसार वो बढ़ते गए बढ़ते गए बढ़ते गए तो एक टाइम ऐसा आएगा कि वे मानव जाति का विनाश कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि कीट जो होते हैं उनकी जनन क्षमता इतनी अधिक होती है कि वे प्रतिदिन 300 से 400 और प्रति महीने वो एक एक हज़ार या दो दो हज़ार के समथिंग अंडे देते हैं। तो यदि उनकी जनन क्षमता के अनुसार वो बढ़ते रहे तो एक दिन ऐसा आएगा कि वे मानव जाति का विनाश कर देंगे। लेकिन कीटभक्षी जंतु जैसे विषाणु, जीवाणु, फफूंदी, इनके द्वारा क्या होता है, ये जो कीटभक्षी जंतु होते हैं ये उनका भक्षण कर लेते हैं, इसलिए उन्हें कीटभक्षी जंतु कहते हैं। सो जो जीवाणु, विषाणु, फफूंदी हुए, इनके द्वारा अधिकांश जो हार्मफुल कीट होते हैं उनका भक्षण कर लिया जाता है, तो बहुत बड़ी संख्या इनकी स्वतः ही नष्ट हो जाती है और प्रकृति में इनकी संख्या एक सीमा में नियंत्रित रहती है। इसी विधि को कहते हैं प्राकृतिक कीट नियंत्रण, ठीक है। I hope आपको समझ आया होगा। इसके बाद सेकंड है कृत्रिम कीट नियंत्रण यानी आर्टिफिशियल Insect Control. अनेक वैज्ञानिकों ने हानिकारक कीटों के विनाश के लिए अपने अपने अनुसार कई प्रकार की विधियों की खोज की है, जो कि निम्न है। तो ये कृत्रिम कीट नियंत्रण जो विधियां हैं वो बहुत सारी हैं, एक एक करके मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहली है यांत्रिक नियंत्रण।
इस विधि के अंतर्गत क्या करते हैं, यांत्रिक कीट नियंत्रण के द्वारा बड़े कीटों को नेट में फंसाकर यानी जाल में फंसाकर इन्हें मारते हैं। इसके अतिरिक्त घरों, अस्पतालों इत्यादि में खिड़कियों एवं दरवाजों में नेट लगाकर ऐसे कीटों से हम अपनी और अपने पशुओं की तथा अन्य वस्तुओं की सुरक्षा भी कर सकते हैं। यांत्रिक विधि के अंतर्गत क्या करते हैं, जो बड़े-बड़े कीट होते हैं उन्हें जाल में फंसाकर या फिर मार देते हैं, या फिर अपनी पशुओं की वस्तुओं की सुरक्षा पर अपने चारों ओर नेट वगैरह लगाकर इनसे सुरक्षित रह सकते हैं। ठीक है, सो ये हुई यांत्रिक विधि। इसके अंतर्गत और भी देखिए, इसके अतिरिक्त अनेक आधुनिक वैज्ञानिकों ने कीटों को आकर्षित करने वाले अट्रैक्टिव फ्रेग्रेंस का उपयोग किया है। इससे भी काफ़ी हद तक कीटों का नियंत्रण हुआ है। तो आधुनिक वैज्ञानिकों ने क्या किया, कीटों को आकर्षित करने वाले अट्रैक्टिव फ्रेग्रेंस जो होते हैं उनका भी उपयोग किया, जिससे कि कीटों को नियंत्रण करने में काफ़ी हद तक कंट्रोल हुआ है। इसके बाद सेकंड है भौतिक नियंत्रण यानी फिजिकल कंट्रोल। फिजिकल कंट्रोल क्या होता है, भौतिक विधि के अनुसार गोदामों में, उत्पादन केंद्रों में, इन सभी में क्या करते हैं, ताप को अत्यधिक बढ़ा देते हैं, जिससे कि हानिकारक कीटों का विनाश हो जाता है, या फिर जो कोल्ड स्टोरेज होते हैं उनमें ताप को अत्यधिक घटा देते हैं, जिससे कि जो कीट होते हैं वो निष्क्रिय हो जाते हैं। यानी कि जहाँ पे हमें ताप बढ़ाने की ज़रूरत है वहाँ ताप बढ़ा देते हैं, जिससे कि अधिकांश कीट तो ऐसे ही मर जाते हैं, और जहाँ पे ठंडा वातावरण है यानी कोल्ड स्टोरेज वगैरह हुआ वहाँ पर ताप को घटा देते हैं, जिससे या फिर तो वो मर जाते या फिर उनकी जो क्रिया करने की क्षमता है वो नष्ट हो जाती है यानी निष्क्रिय हो जाते। सो ये होती है भौतिक नियंत्रण यानी फिजिकल कंट्रोल। इसके बाद थर्ड है जैविक नियंत्रण। इसके अंतर्गत कई विधियाँ आती हैं। सबसे पहली है कीट भक्षण। कीट भक्षण यानी कीटों का भक्षण। ऐसे जंतु जो कीटों का भक्षण करते हैं जैसे मेढक, मकड़ी, सांप, छिपकली, अनेक पक्षी इत्यादि, ये सभी क्या करते हैं, कीटों का भक्षण करते हैं। तो इनकी संख्या को बढ़ा देते हैं और कीटों का नियंत्रण किया जाता है। ठीक है, सो इस टाइप से कीटों का भक्षण किया जाता है और कीटों की संख्या जो है वो कम की जाती है। इसके बाद सेकंड है वांदीकरण या स्टेरिलाइजेशन। स्टेरिलाइजेशन की प्रोसेस में गामा रेज जो होती हैं इसके द्वारा मेल कीटों का वांध्यकरण या स्टेरिलाइजेशन करके इन्हें सामान्य कीटों में छोड़ दिया जाता है, जिससे फर्टिलाइजेशन नहीं हो पाता है और इस प्रकार कीटों का नियंत्रण किया जाता है। मेनली क्या करते हैं, जो गामा रेज होती हैं उनके द्वारा जो कीट होते हैं, मेल कीट फीमेल कीट जो भी हो, उनके बॉडी के कुछ पार्ट ऐसे होते हैं जिन्हें निकाल देते हैं, जिससे क्या होता है, उनके बीच फर्टिलाइजेशन नहीं हो पाता है। तो जब उनकी बॉडी के पार्ट निकाल देंगे तो ना ही फर्टिलाइजेशन होगा, जब फर्टिलाइजेशन नहीं होगा तो नए कीट भी उत्पन्न नहीं होंगे। सो, इस टाइप से होती है स्टेलाइजेशन मेथड और इस मेथड के द्वारा भी कीटों का नियंत्रण किया जाता है, ठीक है। तो हम कीटों का नियंत्रण क्यों कर रहे हैं? क्योंकि इनसे अपनी सुरक्षा कर सके हम, हमारी पशुओं की, वस्तुओं की, हम इन सभी की सुरक्षा कर सके और इनसे बच सके, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल होते हैं जो कि हमें कहीं ना कहीं से नुकसान पहुंचाते हैं ना, इसलिए हम कीट नियंत्रण विधि का यूज़ करते हैं, ठीक है। इसके बाद है जैविक नियंत्रण के अंतर्गत तीसरी विधि है परजीविता। कीटों में रोग उत्पन्न करने वाले वायरसों, जीवाणुओं, कवकों इत्यादि का संक्रमण बढ़ा दिया जाता है, जिससे कीट मर जाते हैं और इस प्रकार भी कुछ हद तक कीटों का नियंत्रण जैविक विधि के द्वारा किया जाता है। तो परजीविता में क्या करते हैं, जो जो वायरस, जीवाणु, कवक जो कि कीटों में रोग उत्पन्न करते हैं उनका संक्रमण बढ़ा देते हैं, जिससे कि उनमें बहुत सारी बीमारियां उत्पन्न हो जाती हैं। जैसे ही बीमारियां उत्पन्न हुई कीटों में तो कीट मर जाते हैं और इस टाइप से करते हैं परजीविता यानी पैरासिटिज्म मेथड द्वारा कीटों का नियंत्रण। इसके बाद देखिए फोर्थ मेथड है सामाजिक नियंत्रण, सोशल insect control. इस विधि के द्वारा कीटों के प्राकृतिक वास स्थानों एवं ब्रीदिंग प्लेसेस को कम करने के लिए जलाशयों का रख रखाव, घास फूस एवं झाड़ियों इत्यादि का उन्मूलन करके गंदे जल को उपयुक्त निकास इत्यादि का प्रवर्धन करते हैं और इस प्रकार सामाजिक जो नियंत्रण होता है सोशल कंट्रोल इंसेक्ट पर किया जाता है। इसके बाद फिफ्थ मेथड है वैज्ञानिक नियंत्रण। वैज्ञानिक नियंत्रण यानी साइंटिफिक insect control. खेतों में स्वस्थ बीजों का उपयोग, खाद एवं सिंचाई का प्रबंधन, बोने एवं काटने में उपयुक्त समय का निर्धारण आदि करते हैं तथा फसलों के हेर फेर की विधि अपनाना चाहिए, ठीक है। सो इस टाइप से यदि हम कुछ अपने अंदर भी बदलाव करेंगे कृषि के अंतर्गत तो हम ये कीटों के, के प्रभाव से बच सकते हैं और अपनी जो खेती है कृषि उसे भी बचा सकते हैं, ठीक है। तो ये होती है साइंटिफिक नियंत्रण, साइंटिफिक insect control method. इसके बाद नेक्स्ट है रासायनिक विधि, केमिकल कंट्रोल। इसमें कीटनाशक दवाइयों का यूज़ करते हैं। इसमें डीडीटी, टिक ट्वेंटी, निकोटिन, फ्लेट, आर्सेनिक, सल्फर के यौगिक, नेफ्थिलीन, कपूर, पायरिथ्रिम इत्यादि का यूज़ करते हैं और इस प्रकार रासायनिक विधि के द्वारा कीटों पर नियंत्रण किया जाता है, ठीक है। तो रासायनिक विधि में क्या करते हैं, बेसिकली कीटनाशक जितनी भी दवाइयाँ होती हैं उनका यूज़ करते हैं और कीटों को मारते हैं। सो देखिए जो डीडीटी होती है उसकी फुल फॉर्म होती है डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरोएथेन, ठीक है। तो ये मैंने आपको इसलिए बताई है क्योंकि कभी-कभी इसकी फुल फॉर्म जो है वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में पूछ ली जाती है। सो इस टाइप से किया जाता है जितने भी कीट होते हैं उन पर नियंत्रण या फिर कीट नियंत्रण, ठीक है। सो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अच्छे से इसको आप कवर कीजिएगा। कोई भी डाउट हो आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं।
आई होप वीडियो आपको हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो like share subscribe ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। So thank you so much for watching, keep on learning.